अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम 45 मिनट्स के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, एक दौर था जब लोग फ़िल्म देखने के लिए सिनेमा का रुख करते थे और तफरी का ये एक बहुत बेहतरीन ज़रिया हुआ करता था। ना सिर्फ आप फ़िल्म देखते थे, इंजॉय करते थे, घर से बाहर जाते थे, आउटिंग हो जाती थी, फैमिली इकट्ठी होती थी, ये इस चीज़ को बड़ा पसंद किया जाता था। फिर चीज़ें बहुत तेज़ी से तब्दील होती गई, हमारे यहाँ और भी बहुत सारे ज़राए जो है आ गए। तब हर घर में टीवी भी नहीं हुआ करता था, फिर स्क्रीन्स जो है हर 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 घर में जब पहुँच गई, टीवी पहुँच गया, मुख्तलिफ ड्रामास की तरफ लोगों का रुख हो गया उसके बाद। और अब की अगर मैं बात कर लूँ, अब तो सोशल मीडिया इस कदर तेज़ी से अपनी जगह बना चुका है कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये अब बहुत पीछे रह गई हैं। हमारे सिनेमाज कोविड की वजह से भी और उसके बाद भी कुछ और हालात ऐसे रहे कि फिल्म इंडस्ट्री जो है थोड़ा हमें ज़वाल पजीर नज़र आई, सिनेमाज बंद हो गए। एक दौर में बताया जाता है कि डेढ़ हज़ार सिनेमाज होते थे, उसके बाद की फिर जब बात करें तो सात सौ अस्सी सिनेमाज की बात की जाती है और अब ये बताया जाता है कि मौजूदा दौर में कि शायद सिर्फ अस्सी सिनेमाज ही हैं जो काम कर रहे हैं या मौजूद हैं। तो इसका रिवाइवल कैसे हो सकता है? बहुत सारी चीज़ें हैं, वजूहात क्या हैं वो ज़रूर हम डिस्कस करेंगे। अभी गवर्नमेंट जो है इस पर काम कर रही है और फवाद चौधरी साहब पिछले दिनों अनाउंस, उनको भी हम अपने सिनेमाज में क्यों ना चलाएं। इस हवाले से इस वक्त पैकेज गवर्नमेंट जो है वो क्या इंट्रोड्यूस करवाएगी, टैक्सेस के हवाले से भी आज ही की ये खबर है, ये कहा जा रहा है कि टैक्स में छूट दी जाएगी जो हमारे यहाँ के फिल्म मेकर्स हैं उनके लिए। उसके अलावा और क्या हो सकता है, गवर्नमेंट इस वक्त क्या अज़ाइम रखती है? एक क्लिप मेरे पास मौजूद है, फवाद चौधरी साहब उसमें ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, ये आप सुन लीजिए, फिर हम आगे इस पर डिस्कस करते हैं।
जो फॉरेन फिल्में हैं उनको हम पाकिस्तान में अलाउ कर रहे हैं। हमारे पास सत्तर की दहाई में तकरीबन हमारे पास सात सौ अस्सी सिनेमाज थे, जो अब अठहत्तर सिनेमा रह गए हैं। और अगर हमने सिनेमा की बहाली के लिए, फ़िल्म की बहाली के लिए फौरी तौर के ऊपर इकदामात नहीं किए तो हमारी फ़िल्म इंडस्ट्री और सिनेमा इंडस्ट्री जो मुकम्मल पहले ही तकरीबन बैठ चुकी है, ये बिल्कुल ही बंद हो जाएगी। और इसके लिए हम एक फ़िल्म पैकेज भी बहुत जो है वो ला रहे हैं। और सिनेमा की बहाली के लिए भी हम अमली इकदाम।
जी, अब होने क्या जा रहा है इस पर हम बात करेंगे और होना क्या चाहिए, तजावीज़ क्या हैं, वो भी सारी हम डिस्कस करेंगे और करंटली हम लोग कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं ये भी आपको ज़रूर बताएंगे। इस वक्त जो पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इंतहाई रेलिवेंट लोग हैं जो इस वक्त मेरे साथ स्टूडियोज़ में भी मौजूद हैं, टेलीफोन लाइन पर भी कुछ लोग हमें ज्वाइन करेंगे, आपसे इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। हमारे साथ यहाँ पर एजाज़ गुल साहब मौजूद हैं स्टूडियोज़ में और एजाज़ गुल साहब जो हैं फिल्म हिस्टोरियन हैं, फिल्म क्रिटिक हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया और इस अहम मौजू पर यकीनन आपकी राय जो है वो हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल होगी। और इनके साथ मेजर नुमान खान साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और मेजर साहब जो हैं ये फिल्म प्रोड्यूसर हैं, बड़ी ज़बरदस्त इनकी फ़िल्म आपने देखी होगी शेर दिल, और इस पर जिस तरह से इन्होंने काम किया, ये राइटर भी हैं उस फिल्म के, और उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन जितना काम है, जितना इन्होंने इंटरेस्ट लिया, मेरा ख्याल है बहुत कम लोग होते हैं जो इस तरह से कर रहे होते हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए।
बहुत शुक्रिया, thank you ma'am.
और वाया जूम नाजरीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं जावेद जब्बार साहब, और जावेद जब्बार साहब से आप बखूबी वाकिफ़ हैं, बड़े ज़बरदस्त किस्म के तजज़ियाकार हैं, हमारे फॉर्मर जो हैं ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं, राइटर हैं, स्कॉलर हैं। सर आपका बहुत शुक्रिया कि आपने भी हमें वक्त दिया।
बहुत शुक्रिया आपका नाहिद दावत का। बहुत मैंने गलत काम किए हैं, लेकिन एक शायद सही काम ये भी किया है कि I am a humble film maker writer, director and producer.
sir
तो वो इससे साल नहीं नहीं नहीं, जब आप ऊपर जब आप ऊपर जन्नत में थी तो 1976 में पाकिस्तान की पहली और अब तक शायद वाहिद अंग्रेजी जबान की film beyond the last mountain हमने पेश की थी, तो उसको हम रिवाइव करेंगे, उसको देखेंगे।
जी ये ये तो बहुत बड़ा तारुफ है सर, मेरी कोताही है जब मुझसे मिस हो गया। जी जी
एनीवे, आपने जहमत की मुझसे राब्ता करने की।
इंशाल्लाह। ओके सर।
गालिबन आप चाहते हैं कि मैं कुछ अंधेरा डालूं आपके मौजू पर, क्योंकि मुझे जाना है तो इसलिए।
सर मैं आपकी तरफ सर मैं आपकी तरफ आती हूँ, कुछ और लोग भी हैं उनको भी इंट्रोड्यूस करवा लें जो इस वक्त साथी हमारे साथ मौजूद हैं।
जी जी,
लाहौर स्टूडियोज़ में चौधरी कामरान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप चेयरमैन हैं फिल्म एसोसिएशन के, लाहौर स्टूडियोज़ में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी कामरान साहब सर आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। और इस वक्त मैं चाहती हूँ कि जावेद जब्बार साहब से आगाज़ कर लेते हैं। इतना सर आपका ज़बरदस्त किस्म का इंट्रोडक्शन है, इतना वसी तजर्बा है, मेरा ख्याल है कि उस पर एक प्रोग्राम में बात करना जो है बहुत कम पड़ जाएगा।
नहीं नहीं
हमारी कोशिश होती है कि मुख्तसर तारुफ कराया जाए।
नहीं नहीं नहीं, वेरी काइंड ऑफ you.
अच्छा सर मुझे ये बताइएगा ये बताइएगा सर, अभी हम सिनेमा को रिवाइव करने की बात कर रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री को रिवाइव करने की बात कर रहे हैं, वजूहात जो हैं वो अपनी जगह पर बहुत आम है, उस पर भी रोशनी डाल दीजिएगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्यों हम पीछे रह गए, ज़वाल हमें क्यों नज़र आता है, और अब अगर गवर्नमेंट इस पर काम कर रही है, जो पॉलिसी लेकर आना चाह रही है, तो उस पर आपकी क्या राय है?
नहीं नहीं, वेरी जी जी या
कि आप समझते हैं कि इससे सिनेमा की रौनकें जो हैं वो बहाल हो पाएंगी?
जी, एक तो बहुत शुक्रिया नाहिद बीबी आपकी दावत का। मैं एक तो welcome करता हूं फवाद चौधरी साहब जो दिलचस्पी ले रहे हैं फिल्मी सनअत की तरक्की में, ये बहुत ही एक मुस्बित कदम है। इससे कबल के उनकी पॉलिसी आए तो शायद ये मुनासिब ना हो, लेकिन होपफुली कुछ इनमें से अनासिर जो मैं पेश करूंगा शायद वो ऑलरेडी पॉलिसी कवर करे, वरना जब पॉलिसी ऐलान होगा तो देखेंगे।
जी।
नंबर एक, मैं समझता हूं कि ये फिल्म की सनअत की तरक्की के लिए लाजिम है कि विफाक और चारों सूबों की हुकूमतें ताउन करें।
जी।
इस वक्त कुछ कशीदगी पाई जाती है एक सूबे के साथ, आ, ये भी पाया जाता है कि एक या दो सूबों को कोई दिलचस्पी ही नहीं आ, सिनेमा के शोबे में, और बगैर किसी पर तनकीद किए, ये मैं नहीं चाहता कि किसी एक सूबे का नाम लूं, लेकिन हमारा एक ऐसा अनोखा रियासती ढांचा है कि सिर्फ विफाक की नेक नियति से इस पर अमल नहीं हो सकेगा।
हम्म ठीक है। हम्म हम्म
इसमें जरूरी है कि इस मौजू को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट एक आईनी इदारा है, अभी अभी उसकी मीटिंग भी हुई है, और इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन की एक बाकायदा विफाकी मिनिस्ट्री भी है।
जी जी। जी जी बिल्कुल।
तो सिनेमा के मौजू को उसका हिस्सा बनाया जाए, क्योंकि सबसे पहला कदम जो रियासत को लेना चाहिए, चाहे सूबे की सतह पर या वफाकी सतह पर, वो है स्क्रीन्स में इजाफा।
हम्म। हम्म। ठीक।
और वो लायक किया जा सकता है बिल्डिंग पॉलिसी का हिस्सा बनाकर, जोनिंग पॉलिसी जिसे कहते हैं, कि कोई भी बड़े नए हाउसिंग स्कीम के ऐलान के साथ जहां पर मसलन एक लाख की आबादी हो, तो लाजिम करें कि जी वहां एक सिनेमा घर भी हो, एक स्क्रीन बनाई जाए, उसको लाजिम कर दें for approval of any new building community और हाउसिंग सोसाइटीज।
जी।
एक सोसाइटी तो नहीं, कई सोसाइटी, कुछ रेशियो पॉपुलेशन का उसके साथ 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 जो रियासत की अपनी जमीन है, चाहे वो म्यूजियम्स के करीब हो, प्लेग्राउंड्स के साथ हो, खुले हो, मसलन रेडियो पाकिस्तान के पास बहुत बड़े वसी तौर पर प्रॉपर्टी मौजूद है जो सही यूज नहीं हो रही है, तो उसको भी कन्वर्ट किया जा सकता है into theatre.
हम्म। ठीक है।
And obviously it will cost money, but there is a way to finance it. Second, Production में भी रियासत एक जिम्मेदारी ले सकती है मुख्तलिफ तरीकों से।
hmm.
एक है मसलन यूरोपियन यूनियन में, बरतानिया में उन्होंने कहा था कि जो भी सिनेमा टिकट बेचा जाएगा उसका एक परसेंटेज एक फिल्म फाइनेंस फंड में जाएगा, ताकि कोई लोग जो बनाना चाहते हैं अपना सरमाया आगे लाएं तो 50% या 75% उस फिल्म फाइनेंस फंड से मिलेगा कर्जे के तौर पर।
राइट। सही। ओके। हम्म।
तो ये एक तरीका हो सकता है। और टेलीविजन पर जो बेतहाशा इश्तिहारों का भरमार है, बाज ममालिक में टीवी एडवर्टाइजिंग का एक छोटा सा परसेंटेज सिनेमा के फिल्म फाइनेंस फंड में भी दिया जा सकता है। तीसरी बात वो है स्क्रिप्ट राइटिंग, क्योंकि अगर हम बैनुल अक़वामी सतह पर चाहते हैं कि पाकिस्तानी सिनेमा को प्रोजेक्ट करें तो बहुत ज़रूरी है कि हमारा मेयार स्क्रिप्ट राइटिंग में बहुत बेहतर हो।
ठीक है। हम्म।
हमारे पास डायरेक्शन और even in cinematography, sound recording, editing में बहुत हुनर है, लेकिन एक कमजोरी अभी भी स्क्रिप्ट राइटिंग में है, जिसके लिए बाकायदा तालीम दी जा सकती है, तरबियत दी जा सकती है और कई तरीके हैं इसको।
राइट। जी।
और लास्ट टू पॉइंट्स, सेंसरशिप।
जी।
सेंसरशिप में रियासत की जिम्मेदारी है कि वो गैर ज़रूरी तौर पर कुछ चंद मुल्लाओं की वजह से या इंतहा पसंदों की वजह से नाजायज़ किस्म की एक पाबंदी ना लगा दें फिल्म्स पर।
हम्म।
अभी अभी गुज़िश्ता महीनों में एक बहुत बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है। एक बड़ी अच्छी फिल्म बनाई गई किसी की जानिब से लाहौर से, और अफवाह के बेसिस पे, उसके ट्रेलर के बेसिस पे उस पर एक किस्म की बैन लगा दी गई।
हम्म।
तो ऐसे माहौल में आप कभी भी बैनुल अक़वामी ऑडियंस को नहीं पहुंच सकेंगे जब तक हुकूमत, रियासत एक बड़े मुस्बत एक ताकत का इजहार करे कि भाई आज़ादी इजहार एक मुनासिबत के साथ उसको इजाज़त होनी चाहिए सिनेमा में भी।
ठीक है।
एंड लास्ट पॉइंट,
ठीक है सर। जी जी।
सिनेमा के बारे में तालीम, एजुकेशन अबाउट सिनेमा, सिर्फ ये नहीं कि अदाकार ये मशहूर है और ये फिल्म की हिट सॉन्ग हो गया, बल्कि सिनेमा की क्या खूबसूरती है, क्या ये एक अनोखा मीडियम है।
हम्म।
और हमारे पड़ोस मुल्क में देख लें जहां पर मजहबी जमहूरिया ईरान मौजूद है, हम समझते हैं कि वहां तो जी मजहब इतना फायज हो गया है कि कोई गुंजाइश नहीं है आर्टिस्टिक एक्टिविटी की।
जी।
ईरान ने सिनेमा में बेहतरीन फिल्म्स प्रोड्यूस की हैं जिन्होंने एकेडमी अवार्ड्स जीते हैं, जितने दीगर और तो we should learn from Iran.
ठीक। बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल दुरुस्त।
That's it. I only wanted to say this much.
ठीक है।
And combination of private initiative and the state. The state has to take the lead role. Thank you.
ठीक है, बहुत शुक्रिया जावेद जब्बार साहब, आपने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, बल्कि दरिया को कूज़े में समेट दिया उन्होंने, जो सजेशंस भी हो सकती थी और जो सारा मामला इस वक्त दरपेश है। सर मैं आपकी तरफ आऊँगी, मुझे ये बताइएगा, जैसे जावेद जब्बार साहब ने भी कहा, हमारी भी जब ऑफर बात हो रही थी, आपने कहा, मैंने पूछा आपसे कि फ़िल्म के लिए कौन से लवाजमात हैं जो ज़रूरी होते हैं, तो आपने कहा था कि स्क्रिप्ट। तो सर स्क्रिप्ट के हवाले से मुझे थोड़ा सा बताएं कि क्या आप ये समझते हैं कि हमारा स्क्रिप्ट मुतासर हुआ है और उसकी वजह से अब जो हम ज़वाल की बात कर रहे हैं, या एक वजह उसकी ये भी है, ये भी कहा जाता है कि मौज़ूआती फ़िल्मों से हटकर वो जो शौकियाना किस्म की जब आप चीज़ों की तरफ चले गए, ऐसे लोग आ गए फिल्म मेकिंग में, तो उसने बड़ा मुतासर किया हमारी इंडस्ट्री को।
जी, अपना बहुत सी चीज़ें शामिल हैं अपना डिक्लाइन की फिल्म्स की, और ये लाजमी तौर पर मैं कहूँगा कि फ़िल्म के स्क्रिप्ट जो फिफ्टीज़ में और सिक्सटीज़ में लिखे गए, और अनवर कमाल पाशा थे और रियाज शाहिद थे और और हज़रात थे जिन्होंने अच्छी अच्छी फ़िल्में बनाई और अच्छे अच्छे स्क्रिप्ट लिखे, वो अब नहीं हैं, वो लोग भी नहीं हैं और वो स्क्रिप्ट भी नहीं हैं, वो फ़िल्में भी नहीं हैं।
जी। हम्म।
और जो फ़िल्में बन रही हैं इस वक्त पाकिस्तान में, पिछले से पिछले साल पच्चीस फ़िल्में बनी थी, और जो मुल्क 1977 में 111 फ़िल्में बना रहा था वो 25 फ़िल्मों पे आ गया।
हम्म।
और उसके बाद ऐसे भी साल आए जिसमें हमारी 10, 12, 15 फ़िल्में लगीं। तो ये फ़िक्र की बात है कि हम कितने नीचे गिर गए।
ठीक सर, अब अब हो क्या सकता है, मैं आपकी तरफ आऊँगी वापस कि किस तरह से हम इसमें कुछ बेहतरी ला सकते हैं। मैं ये चाहती हूँ नुमान साहब से सर जान लेते हैं। एक शिकवा ये रहा कि जब नाइनटीन सेवेंटीज़ में बड़े ज़बरदस्त किस्म के मौजू भी थे, लिखने वाले बहुत अच्छे थे और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मूवीज़ हमने देखी, लेकिन जब डिक्लाइन आया तो ये भी कहा जाता था कि जो नए तख्लीकी अज़हान हैं वो कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं। अब आप लोग नए लोग इसमें फिल्म मेकिंग में आ रहे हैं, आप लोगों का कंट्रीब्यूशन यकीनन बड़ा, इसको हम अप्रिशिएट करते हैं। हसन राना साहब ने वार बनाई, वॉर टू बनाई, यलगार बनाई, 2013 से 17 तक का अरसा रहा, फिर आपने शेरदिल बनाई, लोगों ने इसे बहुत पसंद किया, एक्सेप्ट किया। आपके जहन में क्या था जब शेरदिल के लिए एक खाका आपके जहन में उभरा, क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे आप ऑडियंस से और क्या आप उनको दिखाना चाह रहे थे?
The word is new school.
Hmm.
New school. ये दुनिया बदल चुकी है। इस व्हाट्सएप ने, इस मोबाइल ने तमाम लोगों को सोचने पे मजबूर कर दिया है, हम प्रोड्यूसर्स, राइटर्स को, कि अब हम क्या चीज़ बनाएंगे कि लोगों के स्पैन ऑफ अटेंशन जिस वक्त बहुत छोटे हो गए हैं और वो जिस वक्त साढ़े तीन मिनट से बड़ा लंबा लिखा हुआ जो है सीन नहीं डाइजेस्ट कर पाते, तो हमें कैसे उनको जो है स्क्रीन से जोड़े रखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो इसलिए मैंने कहा न्यू स्कूल। तो सबसे पहले इन फिल्मों ने एक न्यू स्कूल को जन्म दिया।
ओके।
और जो अहद रफ्ता को हमने वो फिल्में बनाई, आज अगर वो फिल्में दोबारा रन की जाएं तो वो वाली फिल्में बहुत मकबूल तो हैं, लेकिन उसको देखने वाले ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमने ऐसे ऐसे मौसम भी गुजारे, जुनैद जमशेद का वर्ड, ऐसे मौसम भी हमने गुजारे जब पूरा पूरा साल हमने कोई फिल्म नहीं बनाई, और वो इसी वजह से थे कि फिल्म के देखने वाले उससे आगे निकल गए थे और फिल्म के बनाने वाले उससे पीछे रह गए थे।
हम्म। हाँ, बिल्कुल। हम्म। पीछे रह गए थे।
सो अगर हम वही चीज़ें बार बार करते रहेंगे तो क्या हम इस काबिल रहेंगे कि हम ऑडियंसेस को पहुंच सकेंगे?
हम्म। हम्म।
और जावेद जब्बार साहब ने खूबसूरत बातें की हैं, रंग बातें करे और बातों से खुशबू आए।
हम्म, खुशबू आए।
सो उनकी खुशबू तो है यहाँ से कराची से यहाँ तक पहुँची है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि जब मैं ये वाली फिल्म बना रहा था तो उस फिल्म में मैं आ, मुझे क्रिटिक भी इसको देखना है, I was making a armed forces film, armed forces film.
हम्म। हम्म, बिल्कुल। hmm.
So लोग जाएंगे और नारा तकबीर सुनेंगे और अल्लाह अकबर सुनेंगे और ये वाली चीज़ें सुनेंगे। So I sat down with my team and I said, मैं दो से ज़्यादा, ये मेरे दिल पे लिखा हुआ है, कहा हुआ है, मैं तो फौजी हूँ, आपने मुझे बता दिया तो मेरे, लेकिन अगर मैंने बार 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 नारा तकबीर लगवाने की कोशिश की तो the people will be disconnected from this movie.
हम्म। hmm.
One second, मैं ये सिर्फ शेरदिल की बात नहीं कर रहा हूँ। ये कैसे हो सकता है कि मीकाल जुल्फ़िकार जैसा स्मार्ट लड़का जे एफ सेवनटीन टार्मैक के ऊपर गोल्डन लाइट हो, हेलमेट पकड़ के वो कवर ऑल से बाहर निकल रहा हो और उसके बावजूद मुझे ज़रूरत हो बताने की लोगों को पीछे खूबसूरत जो है जहाज़ के ऊपर पाकिस्तान का एम्बलम मौजूद हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके बावजूद मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ नहीं तुम पाकिस्तानियत पकड़ लो। नहीं सर मुझे कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म। आप दिखा रहे हैं ना।
It will come automatically ये विजुअल है शॉट्स हैं प्लान किया गया है इसका एक एक शॉट को।
exactly. हम्म। हम्म।
सो, मैं आज जो मॉडर्न मूवी मेकर्स हैं वो इन तमाम चीज़ों को जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से। एंड अगर हमने ऑडियंसेस को मैच ना किया सो ऑटोमेटिकली वो फिर वही वाला वक्त आएगा कि आपके ऑडियंसेस आगे निकल जाएंगे और मूवी मेकर्स पीछे रह जाएंगे।
हम्म। ठीक, बिल्कुल ज़रूर सर। चौधरी कामरान साहब को शामिल कर लेते हैं, लाहौर स्टूडियोज़ में चलते हैं। सर आपसे तो मैं पहले यही जानना चाहूँगी, गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है उस पर कितने मुतमईन हैं आप? सिनेमा की बहाली के लिए काम हो रहा है और अभी जो हमारी लोकल इंडस्ट्री के लिए काम किया जा रहा है, आज की ये खबर है शायद आपकी नज़र से गुजरी होगी कि टैक्स में छूट दी जा रही है और ये कोशिश की जा रही है कि थोड़ा कंपनसेट किया जाए और कोविड में ख़ास तौर पर जो सारी सिचुएशन है उसे बाहर निकला जाए। कैसे देख रहे हैं सर आप इसको?
नहीं, बड़ी अच्छी बात है ये जो फवाद साहब ने किया, फवाद चौधरी साहब ने किया है। ये अनाउंसमेंट करेंगे, इमरान खान साहब आएंगे, वो करेंगे, उस पर अमल दरामद भी हो, क्योंकि एसोसिएशन को हम बड़े अच्छे करीब से देखता हूँ मैं, तो उसमें हमें हमारे पास जो लेटर, पहला लेटर है इंडस्ट्री का, वो 72 का है। और 72 से लेके जो भी हुकूमत आई है, चाहे मुशर्रफ साहब की आई है, चाहे पीपल पार्टी की आई है, चाहे किसी भी जमात की आई है, उन्होंने हर साल हर जमात ने हमें एक लेटर इशू किया है कि पाकिस्तान को फिल्म इंडस्ट्री का दर्जा दिया गया है।
हम्म। ठीक।
मगर आज की डेट तक किसी ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को इंडस्ट्री नहीं माना, ना उसको कभी कोई सहूलतें दी हैं, ना कुछ दी है।
हम्म।
और दूसरी चीज़ जो जब्बार साहब ने भी बड़ी अच्छी बात की है, इजाज साहब ने भी, नुमान साहब ने भी, देखिए हम हमें जो प्रॉब्लम है ना, जब तक पंजाबी फिल्म नहीं उठेगी ना तो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री नहीं उठ सकती। आप तारीख उठा के देख लें और आज भी देखें कि पंजाब का ही बिज़नेस है, और आज भी जो सिनेमा है ना वो तकरीबन 80% पंजाब में और 20% सिंध में है। बाकी जगह पे तो पेशावर में, बलूचिस्तान में किसी जगह पे सिनेमा नहीं है।
ठीक है। हम्म हम्म।
पेशावर में जो सिनेमे हैं वो पश्तो फिल्में चलाते हैं, ना पंजाबी चलती है, ना उर्दू चलती है, ना इंडियन, ना कोई और फिल्म चलती है।
ठीक है।
गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये चाहिए कि ये बैठ के जब तक सिनेमा सिनेमे तो बन जाएंगे, कोई प्राइवेट लोग भी बना लेंगे, कोई गवर्नमेंट भी बना लेगी, मगर सिनेमा वालों के साथ बैठ के कोई प्रोड्यूसरों को हल तो करें कि यार इनकी पेमेंट इनको जल्दी दें ताकि ये फिल्म दोबारा से बनाएं। मेजर नुमान साहब भी आपके पास हैं इस वक्त, उनसे पूछें उनकी फ़िल्म आई थी, उनको कितनी जल्दी पेमेंट मिली है सिनेमा वालों से।
हम्म हम्म।
सिनेमा वाले बहुत ज़्यादा ज़्यादती करते हैं, इसको गवर्नमेंट को हमने दस बार कहा और मीटिंगें हुई हैं, उसमें उन्होंने कहा कि जी हम बैठ के ये मसला हल करते हैं।
ठीक है।
बाद में फवाद साहब ने भी क्या हाथ उठा दिए कि जी नहीं, हम सिनेमा वालों के साथ आपके बैठ के नहीं कर सकते, आप वो एक प्राइवेट बिजनेस है, जब तक आप फिल्म के लिए सिनेमा बनाएंगे तो सिनेमा वालों के साथ बैठ के नहीं डिसाइड करेंगे कि भाई इनको इतनी परसेंटेज आप दें, इन, इतना इनको पैसे दें, इतने ये, और जल्द से जल्द पैसे रिटर्न करें, ताकि जैसे कि आपने बताया कि सेवेंटी के दौर में उस वक्त जुमेरात को पिक्चर उतरती थी, हफ्ते को आपके दफ्तर में चेक आ जाता था।
ठीक है।
अब तीन तीन साल पेमेंट नहीं मिलती सिनेमा से, तो किस तरह पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री आगे चलेगी?
हम्म। ठीक है, तो सर इस पॉलिसी में अभी जब सारी अनाउंसमेंट होगी, मेरा ख्याल है कि इसको वो देखेंगे। फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि एक कंप्लीट पैकेज हम लेके आएंगे और वो सिर्फ सिनेमा की बहाली के लिए काम नहीं हो रहा, बाकी आप लोगों के भी जो मसाइल हैं उनको भी इसमें हल किया जाएगा। तो इस पर मज़ीद भी बात करते हैं। आपने जो पंजाबी फिल्म के हवाले से बात की है, मैं ये चाहती हूँ कि एजाज़ गुल साहब से, सर पंजाबी फिल्म वो कह रहे हैं कि जब तक नहीं ज़्यादा बनेंगी पंजाबी फिल्में तब तक आप इसको ऊपर उठा नहीं सकते हैं, क्या उससे हमारी मार्केट श्रिंक नहीं हो जाएगी?
ठीक कह रही है नाहिद, अपना कामरान साहब ने ठीक बात कही। पंजाब जो है वो सबसे बड़ा सूबा है आबाद, आबादी के।